हे गाईज वेलकम बेक टू अनौधर ब्लॉग क्यासे हैं आप आई हूप सभी लोग अच्छे होंगे और अयांस की भी तवियत ठीक नहीं है और मुझे भी फीवर आ गया है तो हम दोनों भी ओ गए हैं अभी क्या आया बाबो फीवर आ गया और मुझे इतना मतलब इतनी ते मुझे नीचे रखो कॉम कॉम नीचे करो मुझे इतनी तेजी से कोल्ड हुआ है तो मैं बता नहीं सकते और तो गाईज अभी शाम का टाइम है आट बस गया है तो अभी काम कर रहे हैं और एक तो उपर एक तो जुखाम हो गया है तो उसकी चिड़ चिड़ और दूसरा कुस्बा जी ने आज ऐसे काम कियी है ना तो मुझे इतना गुस्टा आ रहा है बहुत गुस्टा आ रहा है अगर रयान सोता ना इस जगे पे तो यान की टकली फोड़ देते हम मुझे इतनी चिड़ा आ रही न पित्यों पित्यों क्यों पितेंगे तो अभी चलो हम आपको दिखा देते हैं क्यों मुझे गुसा आ रहा है क्योंकि उनको तो कुछ काम करना नहीं रहता है उनको तो कुछ काम करना नहीं रहता है हमें करना पड़ता है तो देखो चलो हम बत अप्याज थोड़ा सा खत्म हो गया था मैंने बोला था की थोड़ा सा प्याज लिया भर साथ जब खत्म हो की तब लेएना पेक ट केट वाले पता इतने सारा की तो उंहों इतना गुस्सा आ रहा था ना मुझे रोना आ रहा था और अयान सामने बार-बार वीडियो चालू कर रहा था बंद कर रहा था क्योंकि ना उसको अभी पता चल गया है वीडियो बनाना तो ये बहुत बढ़ा टास्क था मेरे लिए क्योंकि ना आदे से जादा खराब मैं रहे यार ऐसा क्यों किया मतलब 2-3 किलो ले आते तो ठीक रहता लेकिन फिर चलो कोई बात नहीं और मैंने खाना बना लिया था रोटी सब्जी और यह यांस बत्मीजी दे रहा था और पता है आयांस के साथ ना पूरे दिन काम करते रहो नो तो पता नहीं चलता है कि कुछी मतलब होतारा था ज हुआ देता है और कर देता है कि अगर नहीं हम अधों बाल टी में डालेंगे ना कच्ड़ें पूरी बढ़ जाएं-नलमतबgin मतलब तो बोड़ेवे। देस्ट विन भर जाएगा तो हमने का इसी में भर के रख देते हैं और पचड़ा आएगा तो हम डाल देंगे और बहुत सारे लोग क्या करते इसका ना जूना बना लेते हैं बरतन दुलने के लिए गाउं में तो तो यांच ने पूरे में छिकल छिकल करती है तो मैंने का ला खाना खिला दिया था कुछ बजी चले गए थे थोड़ा बाहर मेरा ही काम था तो मैंने उनको बाहर भीजा था मैंने का फिर दस बजे बंद हो जाएगा तो मैंने बोली थी मेडिसिल ले आओ जाके मेरे लिए नहीं तो मैं परेशान रहूंगी पूरी रात इस वज़े से हमन उनको मेडिकल पर भीज दिया था वो बोल रहते हैं दबाई लेने चलो मैंने का नहीं अभी नहीं जाएंगे एक दिन में अभी देख ले तो गाईस फिर मेरा ना यह आलू फिंगर मतलब फिंगर चिप्स खाने का मनू उरा था तो मैंने क्या किया इसमें आलू दो आलू बारिक काट लिए और यह इसमें थोड़ा सा अरा रोट मिक्स किया है और जरासी मैदा मिक्स की है नमक लैसुन अद्रक का पेस्ट और इसको फ्राई कर लिया क्योंकि थोड़ा जुखाम में ना तीखा खाने का मनू उता है और मोमोस की चत्नी के साथ में खाने वाली थी ज यह मैंने फ्राई कर लिया लेकिन मैंने इसमें ना कलर मिक्स नहीं किया है क्योंकि क्लर मिक्स कोई मुझे बेचना तो है नहीं खाना था तो कलर वगयर अगर जितना ना यूज करो अतना ही अच्छा होता है तो यह देखिएगा जेडी हो गएँ आप भी एक बार ट्राइक करिएगा पिल्कुल एजी तरीके से हैं लेकिन जब बनाओगे ना कट करके एक बार पानी में डाल कर रख दीजेगा आधे घंटे के लिए तो इसका स्टार्ज निकल जाएगा